नमस्कार दर्शको दर्शको बात करेंगे आज के विशेश उपाई पर आज हम उन लोगों के लिए उपाई बताएंगे जो लोग काफी समय से प्रयास करने के बाद भी अपना बिजनस सेटल नहीं कर पाते जिन लोगों को करज बहुत अधिक बढ़ जाता है काम में बार-ब बदलते रहते हैं परन्तु किसी भी काम में उन्हें सफलता नहीं मिलते हैं बड़ी इन्वेस्टमेंट करने के बाद भी बिजनस ना चल रहा हो और कोई ना कोई बाधा आन पड़ती हो धन काफी लोस हो गया हो कर्ज बहुत अधिक बढ़ गया हो जिसके कारण मानसिक तना आफ भी बहुत अधिक हो नीद बिल्कुल नहीं आती है ऐसे लोगों को और हो सकता है कि ऐसे लोग बाधाओं को और अधिक बढ़ा दे यदि वो मानसिक तनाव में चले जाएं डिप्रेशन में चले जाएं तो इन सभी बाधाओं को दूर करने के लिए और आपकी मानसिक शान्ती के लिए हम आज एक विशेश उपाई आपको बताएंगे मित्रों आपको करना क्या है बिल्कुल आसान तरीका बिल्कुल उसमें आपको कहीं जाने की अवश्यक्ता नहीं है घर पर रहकर ही उपाई करें रात को जब आपने सोना है सोते समय आपको एक कोईन जो सिक्का चलित हो पांच रुपे का एक सिक्का लेना है उस सिक्के पर आपने कच्चे दूद से एक तरफ तिल्क करना है कच्चा दूद एक ड्रॉप लगा करके उसका तिल्क कर दें और थोड़ा सा उस पर आप यदि हो सके तो सफेद चंदन का तिल्क कर दिया कर अगर सफेद चंदन आपके पास नहीं है तो कच्चे दूद का ही कर दें करने के बाद आपको जब रात को आप सोने के लिए जाएं तो इसे अपने तक्ये के नीचे रख ले और आप देखेंगे कि आपको नीद बहुत ही बहतर तरीके से आएगी मन में शांती रहेगी जितनी भी परिशानिया है डिप्रेशन है टेंशन है आपको ऐसे लगेगा कि कुछ ही दिन प्रयास करने पर ये दूर हो गए हर रोज सिक्का आपने बदलना है पुराना सिक्का जो रात को रखा है सुबा उसे उठाना है उठा करके एक जगा इकठे करते रहें किसी लाल रंग की थैली में डालें 40 दिन तक आप लगातार कर सकते हैं इसको उपाय को और 40 दिन तक वो 55 के सिक्के आपने कठे कर लेने हैं और जाकर कि किसी ऐसी संस्था में दान दें या ऐसी जगा पर लगाएं कि किसी भी रोगी व्यक्ति को जी यहां मित्रों जो रोगी हो उसकी दवाई आपने उन पैसों से करवानी है उस दवाई के लिए और आशदी के लिए ये पैसा खर्च करना है अगर आपके पास ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसको आप देना चाहते हैं और नहीं मिल रहा तो आपको करना क्या है कि किसी संस्ता में जाकर के जो की निशुनक दवाईयां गरीबों में बांडती हैं वहां जाकर के ये पैसा दान कर दें और इसके साथ जितना और पैसा एड़ करना चाहें वो भी अपनी श्रद्धा अनुसार कर दे मित्रों ये चोटा सा उपाय है आपको लगता है कि ये उपाय क्या करेखा आप एक वार करके देखे फिर देखे इसका परभाव ऐसा परभाव होगा कि जितना भी कर्ज है आपका वो कर्ज उतरना शुरू हो जाएगा किसी ना किसी वजह से जो आपका धन रुका हुआ था किसी के पास वो पैसा वापिस आना शुरू हो जाएगा उसकी recovery होनी शुरू हो जाएगी और साथ में आपका जो business बिल्कुल नहीं चल रहा था आप प्रयास कर रहे थे business down पर down होता जा रहा था बिजनस अप होगा बड़ेगा और आपकी चारो तरफ लोग जो आपकी help नहीं कर रहे थे आपसे बात करना नहीं चाह रहे थे कुछी दिलों में आपसे बात भी करेंगे और आप तो मित्रो ये उपाए आपको अवश्य करना है बहुती कारगर उपाए है 40 दिन तक लगातार आपको ये उपाए करना है पांच का सिक्का जो व्यक्ति समर्थ नहीं है वो दो या एक का सिक्का भी रख़़ए था नमस्कार दर्श को दर्श को बात करेंगे आज